जय माता दी। दोस्तों, हम आपकी लव लाइफ, मैरिड लाइफ को संवारने का कार्य करते हैं। हम निरंतर इसी कोशिश में रहते हैं कि किसी भी माध्यम से हम आपको आपके प्यार से मिला सके, आपके जीवन में प्रेम का रस घोल सके। तो दोस्तों, हमेशा की तरह आज फिर से मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक वशीकरण का आसान टोटका। दोस्तों, यदि आपकी प्रेमिका आपको छोड़कर चली गई है या आपकी पत्नी किसी कारण आपको छोड़कर अपने मायके चली गई है, तो मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि इस सरल उपाय को करने के बाद तुरंत वो आपके सामने वापस आ जाएगी। जी हाँ, वापस पाना चाहते हैं अपने खोए हुए प्यार को तो ये टोटका सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। सिर्फ नाम लिखना है और एक मंत्र बोलना है और उसी वक्त आपका रूठा हुआ प्यार या आपका प्रेमी या आपकी प्रेमिका आपको खुद कॉल करेगी। तो आपको करना क्या है, चलिए मैं बताती हूँ आपको। अपने हाथ पर आपको उस लड़की का नाम लिखना है या उस लड़के का नाम लिखना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं। आपने जिस हाथ पर अपनी प्रेमिका का नाम लिखा है उसी हाथ पर फिर आपको अपना फोन रख लेना है और उसी के बाद आपको एक मंत्र का जाप करना है। ध्यान रहे कि आपको मंत्र का जाप केवल 21 बार करना है और वो मंत्र कुछ इस प्रकार है: ओम नमो वासुदेवाय त्रिलोचनाय त्रिपुरवाहनाय मम वश्यम कुरु कुरु स्वाहा। ये वो मंत्र है जिसका जाप आपको 21 बार करना है और इस मंत्र का 21 बार उच्चारण करने के बाद वो लड़की आपको खुद कॉल करेगी और उसकी आवाज सुनते ही आपको समझ आ जाएगा कि मंत्र का जो वशीकरण है उसका असर पूर्ण रूप से हो चुका है। दोस्तों, आप अपने खोए हुए प्यार को वापस पाना चाहते हैं या चाहते हैं कि आपकी प्रेमिका हमेशा के लिए आपकी हो जाए, तो अपनी समस्याओं का निवारण करें केवल गुरुजी द्वारा बताए गए इस वशीकरण द्वारा। दोस्तों, यदि आपको जीवन में किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या है तो आप हमें स्क्रीन पर दिए गए हमारे इस नंबर पर संपर्क करें और अपनी समस्याओं का निवारण करें। तो दोस्तों, इस विधि को अपनाएं, अपने जीवन को खुशहाल बनाएं, अपने प्यार को अपनी जिंदगी में वापस पाएं। खुश रहें। मैं लेती हूं आपसे विदा। जय माता दी।